नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। कर्नाटक में कांग्रेस ने प्रचंड जीत हासिल की और ये जीत ऐसी थी जब कांग्रेस को इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी थी। कांग्रेस लगातार अपनी तरफ से कोशिश कर रही है कि कमबैक कर सके, लेकिन सभी राज्यों में तो नहीं, लेकिन हाँ कुछ-कुछ राज्यों में जो है कांग्रेस ने वापसी का रास्ता जो है वो ज़रूर ढूंढ दिया है और इसकी एक पहल जो है वो कर्नाटक में भी देखने को मिली। कर्नाटक में कांग्रेस ने अपनी एक बड़ी जीत दर्ज की और उस जीत के बाद अब इस पूरे मामले को लेकर के ये देखा जा रहा है कि आखिरकार वहाँ पर मुख्यमंत्री कौन बनेगा। देखिए, दो बड़े चेहरे जो है वो इस वक्त इस रेस में नजर आ रहे हैं, जिनमें एक डी के शिवकुमार है तो दूसरे यहाँ पर जो है सिद्धारमैया है। एक पूर्व सीएम है तो दूसरे वहाँ पर जो है प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर काम कर चुके हैं। अब आप समझिए कि वहाँ पर जो है दोनों ही ऐसे वरिष्ठ नेता हैं जो इस वक्त मुख्यमंत्री बनने के काबिल हैं, लेकिन दोनों में से किसी एक चेहरे को आगे करना कांग्रेस के लिए कहीं यहाँ पर जो है दुष्परिणाम लेकर के ना सामने निकल के आ जाए। तो देखिए, कांग्रेस के लिए जो है ये मुश्किल घड़ी है, क्योंकि दोनों में से किसी एक नेता को आगे लेकर के आना यानी कि दूसरे नेता को बैकफुट पर रखने के बराबर है। ऐसे में राजस्थान और मध्य प्रदेश वाली स्थिति जो है वो कर्नाटक में ना उत्पन्न हो जाए, इसको लेकर के कांग्रेस के पास एक तीसरा ऑप्शन भी नजर आ रहा है और वो तीसरा तरीका है यहाँ पर जो है मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर के। जी हाँ, मल्लिकार्जुन खड़गे एक ज़मीनी स्तर के नेता हैं, जनता के साथ वो काफ़ी ज़्यादा जुड़े रहते हैं। उनके चेहरे पर भी इस बार वोटिंग प्रक्रिया जो है वो काफ़ी हाई रही है, यानी कि उनके चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा वोट कांग्रेस को मिले हैं। जाहिर सी बात है कि ऐसे में कांग्रेस के लिए ये भी एक बेहतर ऑप्शन के रूप में है कि मल्लिकार्जुन खड़गे को जो है मुख्यमंत्री की कमान सौंप दी जाए। अब कर्नाटक में अगर वो मुख्यमंत्री बनते हैं तो जाहिर सी बात है कि उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। फिलहाल वो कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में जो है अभी काम कर रहे हैं। ऐसे में अगर उनका इस्तीफा होता है तो वो यहाँ पर जो है कर्नाटक की कमान संभाल सकते हैं और जब वो आगे आएंगे तो जाहिर सी बात है कि दोनों नेताओं के बीच में कोई भी मतभेद नहीं होगा। ऐसे में देखना बेहद दिलचस्प होगा कि कांग्रेस जो है वो अपनी तरफ से कोई बड़ा कदम उठाती है या नहीं, मल्लिकार्जुन खड़गे को आगे करती है या नहीं, या फिर उन्हीं दोनों नेताओं में से किसी एक को चुन करके राजस्थान और मध्य प्रदेश की स्थिति उत्पन्न कर पाएगी। फिलहाल देखना बेहद दिलचस्प होगा। आप लोग की क्या राय है पूरे मामले को सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte।